हेलो फ्रेंड्स, आज हम करेंगे compare between digestive system of Columba and Oryctolagus, यानी कबूतर और खरगोश का जो पाचन तंत्र है उसका तुलनात्मक अध्ययन। इन दोनों की जो यूट्यूब है इंडिविजुअल वो मैं अलग बना चुकी हूँ। यहाँ पर हम केवल क्या करेंगे, इनका तुलना करेंगे जो हमारे सिलेबस में है। तो सबसे पहले हम लेते हैं कि दोनों भोजन किस प्रकार का करते हैं। Columba जो है वो उसका भोजन है अनाज, बीज, छोटे कीट या धोंधे यानी स्नेल्स। यानी सामान्यतः ये क्या है, सस्याहारी हैं और बिरले इसमें से कीटाहारी हैं। जबकि खरगोश जो है वो घास, पत्ते, जड़, छाल, दाल और या शाक यानी शाकाहारी मुख्य रूप से हैं और यह स्वविष्ठा भोजी प्रकृति के होते हैं। तो पहला डिफरेंस हो गया, यह जो भोजन लेते हैं वो। दूसरा अंतर हम लेते हैं इनकी एलिमेंट्री कैनाल में। एलिमेंट्री कैनाल में क्या डिफरेंस है? Columba के अंदर आप देखो माउथ जो है वो ओपन होता है बकल कैविटी में, और यहाँ पर oryctolagus में एक चीज़ आती है प्रघाण यानी वेस्टिब्यूल। क्या आता है? वेस्टिब्यूल पाया जाता है। तो वेस्टिब्यूल और दूसरा अंतर यहाँ पर देखो, मैंने अंडरलाइन भी किया है इसको। एलिमेंट्री कैनाल जो कबूतर की है उसमें जो लास्ट पार्ट है वो होता है क्लोइका, जबकि यानी एलिमेंट्री कैनाल क्लोइका के क्लोइका, क्लोइका के कॉप्रोडियम वाले पार्ट में ओपन होती है, जबकि oryctolagus के अंदर एलिमेंट्री कैनाल का लास्ट पार्ट होता है एनस, यानी गुदा के द्वारा यह बाहर ओपन होती है। यहाँ मैं आपको इसमें डायग्राम में ले जाती हूँ पहले। यहाँ आप देखो कबूतर के अंदर जो एलिमेंट्री कैनाल है वो ओपन होती है क्लोइका में। तो क्लोइका यानी अवस्कर, अवस्कर जैसे मैंने बताया था इसके तीन पार्ट होते हैं, एक दो तीन, यहाँ हम लेते हैं तीन पार्ट। सबसे ऊपर का पार्ट है ये क्या कहलाता है, कॉप्रोडियम, ठीक है, यूरोडियम और प्रोक्टोडियम। तो कॉप्रोडियम में ओपन होता है रेक्टम वाला पार्ट, तो ये कॉप्रोडियम जो है इसमें ओपन होता है रेक्टम वाला पार्ट, ठीक है। और बीच का जो पार्ट है यूरोडियम, इसमें इसमें ओपन होता है क्या, यूरिटर और रिप्रोडक्टिव पार्ट। और थर्ड पार्ट है प्रोक्टोडियम जो खुद बाहर की तरफ ओपन होता है। तो कहने का मतलब दो अंतर बताए एलिमेंट्री कैनाल में, एक तो खर इसके अंदर कबूतर के अंदर एलिमेंट्री कैनाल का लास्ट पार्ट है क्लोइका, और कबूत इसमें खरगोश के अंदर लास्ट पार्ट क्या है, एनस, तो एनस के द्वारा बाहर ओपन होती है। दूसरा बताया वेस्टिब्यूल, खरगोश के अंदर वेस्टिब्यूल पाया जाता है। माउथ के बाद में क्या है, माउथ और बक्कल कैविटी के बीच में क्या है, वेस्टिब्यूल। तो वेस्टिब्यूल क्या होता है, ये जो पार्ट है, ये पार्ट कौन सा है, आप अपने कंपेयर कर सकते हो, सामने की तरफ होठ है, साइड में क्या है, गाल है और अंदर की तरफ जबड़े हैं। तो जबड़े और होठ और गाल के बीच की जो स्पेस है, ये जो स्पेस है ये क्या कहलाती है, वेस्टिब्यूल। वेस्टिब्यूल प्रघाण कहलाती है। ये मैमेल्स में पाई जाती है, जबकि पक्षी के अंदर जो है चोंच है और चोंच के अंदर की तरफ क्या है, माउथ है। तो ये वेस्टिब्यूल वाला पार्ट नहीं होता है, वेस्टिब्यूल वाला पार्ट नहीं होता है, ठीक है। अब हम लेते हैं, ये अंतर हो गया एलिमेंट्री कैनाल में जो दो डिफरेंस हो गए। यहाँ पर खरगोश में वेस्टिब्यूल पाया जाता है और एंड पार्ट है एनस, जबकि कबूतर के अंदर वेस्टिब्यूल नहीं पाया जाता है और एलिमेंट्री कैनाल ओपन होती है क्लोइका में। अब हम लेते हैं माउथ। माउथ में जो पक्षी है उसके अंदर अग्रतः यानी आगे की तरफ वी समान दरार नुमा जबड़ों व श्रृंगीय चोंच से बना होता है, यानी चोंच पाई जाती है और वी के समान का होता है और अग्रतः है आगे की तरफ। जबकि खरगोश के अंदर उप अंतस्थ भाग में है, छोटा और अनुप्रस्थ दरार जैसा है और जबड़ों से घिरा हुआ होता है। अब हम लेते हैं नेक्स्ट डिफरेंस, इसमें होठ, लिप्स। कबूतर के अंदर या पक्षी के अंदर होठ नहीं पाए जाते हैं, जबकि खरगोश के अंदर और मैमेल्स के अंदर हम कहते हैं होठ पाए जाते हैं। किस प्रकार के होते हैं होठ? गतिशील होते हैं, कोमल होते हैं, रोमिल होते हैं। और खरगोश के होठ खास तौर से जो ऊपरी होठ है इसमें कृतोष्ठ यानी ऊपर का होठ मध्य वाले भाग से कटा रहता है, कहाँ तक? नाक वाले भाग तक। यहाँ पर ये नाक वाले भाग तक यहाँ कटा रहता है, तो इसको कहते हैं क्लेफ्ट लिप या इसको कहते हैं हेयर लिप। खरगोश का ऊपर वाला होठ कटा हुआ होता है और इसी कारण से बंद होने के बाद में भी, मुंह बंद होने के बाद में भी इसके अंदर से इसके इंसीजर जो है वो साफ दिखाई देते हैं। तो ये हो गया होठों के में क्या अंतर है। और पक्षी के अंदर होठ नहीं पाए जाते हैं, सीधा चोंच होती है और चोंच खुलने के बाद में अंदर माउथ होता है। अब हम लेते हैं दांतों में क्या अंतर है। पक्षी के अंदर दांत नहीं पाए जाते हैं और खरगोश के जो दांत होते हैं ये किस प्रकार के होते हैं? हेट्रोडोंट, क्योंकि इसके अंदर इंसीजर, इंसीजर है, कैनाइन नहीं होता है, फिर प्रीमोलर और मोलर। थीकोडोंट यानी गर्त के अंदर धसे हुए हैं, गर्त दंती। डाइफाइडोंट यानी दो बार आते हैं, एक बार दूध के दांत और फिर दोबारा परमानेंट वाले दांत। और दंतावकाश जो इसका स्पेसिफिक कैरेक्टर है खरगोश का, यानी डायस्टिमा, अब इसके अंदर कैनाइन नहीं है। हेट्रोडोंट चार प्रकार के दांत होते हैं ना नॉर्मली, तो कौन कौन से? इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इनके अंदर कैनाइन नहीं पाए जाते हैं।
तो इंसीजर और इंसीजर और किसके बीच में? प्रीमोलर के बीच में स्पेस होता है। यहाँ ये इंसीजर है और ये प्रीमोलर शुरू होता है, तो यहाँ पर कैनाइन नहीं है, ऊपर वाले में भाग में भी और नीचे वाले भाग में भी, ठीक है। ये इंसीजर है और यहाँ पर प्रीमोलर शुरू होते हैं, बीच में कैनाइन नहीं है, तो इसको कहते हैं दंतावकाश, क्योंकि कैनाइन का जो काम होता है वो होता है चीर फाड़ का, और ये जो दांत होते हैं कैनाइन, ये किसमें बड़े होते हैं? जो मांसाहारी होते हैं, जैसे शेर, चीता, कुत्ते, इनमें कैनाइन बड़े होते हैं, ठीक है। तो हम दांतों में क्या अंतर बताएंगे? खरगोश के दांत पक्षी में तो होते ही नहीं है, एब्सेंट। खरगोश में हेट्रोडोंट विषमदंती, थीकोडोंट गर्तदंती, डाइफाइडोंट द्विबारदंती और डायस्टेमा यानी दंतावकाश पाया जाता है। अब हम नेक्स्ट डिफरेंस लेते हैं बक्कल कैविटी का। बक्कल कैविटी का ये वेस्टिब्यूल वाला डिफरेंस आपको बता दिया मैंने कि बक्कल कैविटी में ये वेस्टिब्यूल, वेस्टिब्यूल जो है, जो माउथ और बक्कल कैविटी के बीच में की जो स्पेस है, ये पक्षियों में नहीं पाई जाती है, जबकि खरगोश के अंदर पाई जाती है। और बकल कैविटी पक्षी के अंदर संकरी होती है, लंबी होती है, त्रिभुजाकार होती है, जबकि मैमेल के अंदर या खरगोश के अंदर बड़ी होती है। और वेस्टिब्यूल कौन सा पार्ट है? जबड़े, अंदर की तरफ जबड़े और बाहर की तरफ होठ और गाल के बीच का जो स्थान है, संकरा पार्ट, वो वेस्टिब्यूल कहलाता है। तो ये वेस्टिब्यूल ये मैमेल्स में पाया जाता है और Columba में नहीं पाया जाता है। अब हम लेते हैं डिफरेंस टंग का, जीभ का क्या अंतर है। जीभ पक्षी के अंदर बड़ी होती है, लंबी होती है, त्रिभुजाकार होती है, अबहिर्वर्तनी। कभी भी आपने ये नहीं देखा होगा कि पक्षी की ये चोंच है और इस चोंच में से कोई जीभ बाहर निकली हुई है, क्योंकि इनकी जीभ बाहर नहीं निकल सकती है, अ-, अबहिर्वर्तनी है, ठीक है। श्रृंगीय परतों से ढकी हुई है और इसमें स्वाद कल-, कलिकाएं हैं, लेकिन संख्या में कम है। जबकि मैमेल या खरगोश का हम कर रहे हैं जिक्र, तो खरगोश के अंदर भी जीभ बड़ी है, जीभ बड़ी है, पेशीय है। जहाँ पेशीय शब्द आता है मतलब मूवेबल तो है, और यह जो है यह बहिर्वर्तनी है, बहिर्वर्तनी यानी बाहर आराम से निकाल, निकल सकती है। और जीभ में मध्य अधरतः, मध्य अधरतः जुड़ी होती है कि पीछे का भाग, जीभ का जो पीछे का भाग होता है वो मध्य अधरतः जो है नीचे मुख बकल कैविटी के फर्श वाले भाग से जुड़ा होता है, और आगे का भाग इसका मुक्त होता है, आगे का भाग स्वतंत्र होता है जो बाहर की तरफ निकल सकता है। और इनमें चार प्रकार की टेस्ट बड्स पाई जाती हैं। कितनी प्रकार की? चार प्रकार की टेस्ट बड्स पाई जाती हैं। इनके नाम और हैं किसके आधार पर? इनके स्ट्रक्चर और शेप के साइज के आधार पर। यहाँ फॉलिएट प्रकार की क्योंकि लीफ के जैसी है, पर्णिल। सरकम वैलेट प्रकार की क्योंकि एक सरकम में अरेंज्ड है, और फंजी फॉर्म, फंजी फॉर्म ये किनारे वाली, और फिलीफॉर्म ये अंदर की तरफ तंतु रूपी। तो चार प्रकार की जो है क्या पाई जाती हैं, पेपिला पाए जाते हैं, टेस्ट बड्स पाई जाती हैं। Four types of taste buds present. Taste buds पक्षी के जीभ पर भी पाई जाती हैं लेकिन बहुत कम संख्या में पाई जाती हैं। फिर हम लेते हैं अंतर इपीग्लॉटिस। इपीग्लॉटिस यानी ग्लॉटी के ऊपर का ढक्कन। इपीग्लॉटिस जो है ये केवल मैमेल्स में पाया जाता है, यानी केवल किसमें है ये, खरगोश में है, कबूतर में नहीं है। ग्लॉटिस वो छिद्र है जिसके द्वारा फेरिंग्स जो है ये किसमें ओपन होती है, ट्रैकिया वाले भाग में, श्वास नलिका में। तो वो जो ओपनिंग है ग्लॉटिस, उसके ऊपर का ढक्कन यानी इपीग्लॉटिस ये केवल मैमेल्स में पाया जाता है। फिर हम लेते हैं अंतर ईसोफेगस में क्या डिफरेंस है। ईसोफेगस वो पार्ट है आहार नाल जो कहाँ से कहाँ आ रही है, आहार नाल का वो पार्ट जो ग्रीवा वाले भाग में से होकर के थोरेक्स वाले भाग को पार करके और आमाशय में खुलेगा, स्टमक में ओपन होगा, ठीक है। आ, तो यहाँ पर है ईसोफेगस में अंतर क्या है, दोनों में ईसोफेगस लंबी है, पूरे ग्रीवा वाले भाग में चलेगी, <coughs> चौड़ी है, पेशीय है, इसमें संकरी है और पेशीय है, समान व्यास की है, किसके अंदर, खरगोश में समान व्यास की नलिका है जो अंततः थोरेसिक कैविटी को पार करने के बाद में, थोरेसिक कैविटी को पार करने के बाद में एब्डोमेन वाले भाग में स्टमक में ओपन होती है। जबकि कबूतर के अंदर ईसोफेगस का स्पेशल फीचर क्या है कि यह जब थोरेसिक वाले पार्ट में एंटर होती है तो स्टर्नम के नीचे क्रॉप बनाती है, क्रॉप अनपुट एक थैले समान संरचना का निर्माण करती है। यहाँ हम लेते हैं ये, यहाँ देखो ये है इसका ईसोफेगस वाला पार्ट। तो ईसोफेगस जो है संकरी नलिकाकार संरचना है, पेशीय है और ग्रीवा वाले भाग में चल रही है, ट्रैकिया के समानांतर यानी श्वास नलिका के समानांतर चल रही है। जैसे ही ये थोरेसिक कैविटी में एंटर होती है वैसे ही स्टर्नम के नीचे ये फैल करके क्रॉप का निर्माण करती है। ये जो क्रॉप वाला पार्ट है ये पक्षी में बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, खासतौर से कबूतर के अंदर ये पिजियन मिल्क बनाता है। यहाँ लिख रखा है पिजियन मिल्क, किस समय, प्रजनन काल में। तो प्रजनन काल में मेल और फीमेल दोनों में जो क्रॉप वाला पार्ट है वो पिजियन मिल्क फॉर्मेशन करता है।
और नॉर्मली इसका क्या काम है, ये भोजन को जो अन्न ये खा रहे हैं, दाने जो खा रहे हैं, उनको नम बना करके रखता है। तो ये क्रॉप किसमें पाया जाता है? पक्षी के ईसोफेगस का ही पीछे का पार्ट है। जबकि यहाँ पर आप देखो खरगोश के अंदर ईसोफेगस ग्रीवा वाले भाग में रन करके थोरेसिक वाले भाग को पार करके जैसे ही डायाफ्रैग्म को क्रॉस करता है, डायाफ्रैग्म को क्रॉस करता है, स्टमक में ओपन होता है, स्टमक के, स्टमक में ओपन हो रहा है कार्डियक वाले पार्ट में। तो ये अंतर है किसमें? ईसोफेगस में। तो यहाँ मैंने हाईलाइट भी किया है, क्रॉप वाला पार्ट पाया जाता है, जबकि खरगोश के अंदर या मैमेल के अंदर इस तरह की कोई संरचना नहीं होती है। ईसोफेगस डायरेक्ट किसमें ओपन होता है? आमाशय में खुलता है। अब हम लेते हैं, यहाँ मैंने क्रॉप का वर्क डिस्क्राइब किया है। प्रजनन काल में तो पिजन मिल्क सिक्रीट करता है ये ये कोई ग्रंथि नहीं होती है जिससे ये सिक्रीट हो रहा है, बल्कि क्रॉप की जो अंदर की लेयर्स होती हैं, अंदर की जो सेल्स होती हैं, ये सेल्स टूट करके पिजन मिल्क का निर्माण करती हैं। और यह जो है अनपुट का भीतरी स्तर बनाने वाली कोशिकाएँ टूटने से बनता है। इनकी उपकला व वसीय कोशिकाएँ इसमें, यानी क्रॉप मिल्क के जो केमिकल नेचर है, वसीय कोशिकाएँ जल, प्रोटीन, लैक्टोस और भस्म इसमें पाया जाता है। स्तनियों के दुग्ध की अपेक्षा यह अधिक पौष्टिक होता है। तो प्रजनन काल में तो इसका ये काम है, और नॉर्मली ये भोजन को या अन्न जो है दाने उनको नम बना करके रखता है ताकि वो आसानी से आगे पचाए जा सकें। फिर हम लेते हैं नेक्स्ट डिफरेंस, ईसोफेगस के बाद पार्ट आता है स्टमक का। स्टमक जो है पक्षी के अंदर दो भागों में बटा हुआ है, दोनों भागों के नाम है। पहला भाग है ग्लैंडुलर प्रोवेंट्रिकुलस और दूसरा भाग है गिजार्ड। जबकि कबूतर, जबकि खरगोश के अंदर तीन भागों में होता है बटा हुआ, कार्डियक, फंडिक एंड पाइलोरिक। और दूसरा अंतर क्या है, स्टमक जो है कबूतर के अंदर एलिमेंट्री कैनाल सेंटर में है तो ऑलमोस्ट सेंटर में पाया जाता है, खासतौर से प्रोवेंट्रिकुलस वाला पार्ट, ठीक है। जबकि खरगोश के अंदर यह किस साइड में होता है, लेफ्ट साइड में पाया जाता है। अब हम इसको भी डायग्राम के साथ में कर लेते हैं स्टडी। यहाँ हम लेते हैं, ये देखो आप यहाँ पर, ये स्टमक वाला पार्ट है कबूतर में। तो पहला जो पार्ट है जो ट्यूबुलर है प्रोवेंट्रिकुलस पार्ट, ये ग्रंथिल भाग है। तो ग्रंथिल यानी गैस्ट्रिक ग्लैंड्स हैं इसमें, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड सिक्रीट करेंगे और एंजाइम सिक्रीट करेगा जो प्रोटीन का आंशिक रूप से पाचन करता है। दूसरा जो पार्ट है इसका गिजार्ड, गिजार्ड पार्ट है, और गिजार्ड जो है ये ग्राइंडिंग का काम करता है। जिस तरह से मिक्सी ग्राइंड करती है, छोटे टुकड़ों में तोड़ना, किसी को पीसना, तो ये जो पार्ट है गिजार्ड वाला जो पार्ट है ये खास है पक्षियों में, क्योंकि पक्षी दाने खाते हैं। तो कबूतर क्या करता है, दानों के साथ साथ में बीच बीच में छोटे छोटे स्टोन भी अपने अंदर ले लेता है और वो स्टोन इस वाले भाग में स्टोर करके रखता है।
क्रॉप में दाने नम हो गए। नम होने के बाद प्रोवेंट्रिकुलस से होते हुए, प्रोवेंट्रिकुलर से होते हुए कहाँ पर आए? गिजार्ड में। तो गिजार्ड की जो भित्ति होती है ये बहुत मोटी होती है और अंदर का जो पार्ट होता है ये हॉर्नी होता है, श्रृंगीय प्रकार का होता है और इसके अंदर छोटे छोटे पत्थर भी होते हैं। तो ये कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर के ये क्या करता है, जो अनाज आया है उसको पीसने का काम करता है, ग्राइंड करने का काम करता है। यहाँ मैंने शॉर्ट में मेंशन भी किया है, अंदर की तरफ थिक होता है, इसके हॉर्नी इनर सरफेस है और स्टोन पाए जाते हैं और दानों को ग्राइंड करने का काम करता है। और ये गिजार्ड वाला पार्ट तो ऑलमोस्ट लेफ्ट साइड में आ जाता है, ठीक है। जबकि यहाँ पर हम लेते हैं तीन भाग हैं स्टमक के, cardiac, fundic, cardiac, fundic and pyloric. और स्टमक की शेप कैसी है? बीन के शेप की। कैसी है? बीन के शेप की है। ये कॉन्केव सरफेस है और ये कॉन्वेक्स सरफेस है, ठीक है। और ये बॉडी के लेफ्ट साइड में उपस्थित है। तो अंतर हो गया स्टमक में, स्टमक का डिफरेंस हमने कर दिया। या हम कंपैरेटिव करेंगे तो हम इसको शॉर्ट में इसी तरह से लिखेंगे, दो पार्ट में डिवाइडेड है, ये तीन पार्ट में डिवाइडेड है, इन दोनों के नाम और इन तीनों के नाम। और ये लेफ्ट साइड में है, ये वृत्ताकार है और ये बड़ा होता है थैले जैसा, ये ऑलमोस्ट ट्यूबुलर है। प्रोवेंट्रिकुलस पार्ट तो ऑलमोस्ट ट्यूबुलर है और गिजार्ड का हम अलग से डिस्क्राइब कर देंगे। फिर हम लेते हैं अंतर इंटेस्टाइन में। फिर हम किसका अंतर लेते हैं? इंटेस्टाइन में क्या डिफरेंस है। कबूतर के अंदर जो इंटेस्टाइन है वो दो पार्ट में डिवाइडेड है, small intestine and large intestine. Small intestine के दो पार्ट हैं, ड्यूडिनम एंड इलियम, और लार्ज इंटेस्टाइन का एक ही पार्ट है रेक्टम। और खरगोश के अंदर भी दो पार्ट में डिवाइडेड है, alimentary intestine, small intestine and large intestine. लेकिन स्मॉल इंटेस्टाइन के तीन भाग हैं, ड्यूडिनम, जेजुनम और इलियम। ये जेजुनम वाला पार्ट एक्स्ट्रा है इसमें, और बाकी ये चीज़ें कॉमन है कि ड्यूडिनम में दोनों में ही पूर्ण पाचन हो जाएगा और ड्यूडिनम में दोनों के ही ड्यूडिनम में बाइल डक्ट आकर के ओपन होती है जो बाइल जूस लेकर के आती है, और पैनक्रियाटिक डक्ट ओपन होती है जो पैनक्रियाटिक एंजाइम्स लेकर आती है जो भोजन का पूर्ण पाचन करते हैं। और इलियम दोनों के लिए कॉमन है कि इलियम के अंदर जो है माइक्रोविलाई पाए जाते हैं जो पचित भोजन का क्या करते हैं, अवशोषण करते हैं। अब हम लेते हैं इसमें हम इसकी साइज दे सकते हैं। खरगोश के अंदर जो जेजुनम और इलियम है इसकी लंबाई लगभग दो मीटर की होती है, लगभग कितनी होती है, दो मीटर की। और लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन में जो कबूतर है इसमें केवल एक रेक्टम वाला पार्ट होता है जो छोटा पार्ट होता है, ट्यूबुलर पार्ट होता है।
और इलियम जब रेक्टम में ओपन हो रहा है तो वहाँ जंक्शन पर रेक्टल सीका पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? रेक्टल सीका। यहाँ हम ले लेते हैं डायग्राम में, ये इलियम है और ये रेक्टम में ओपन हो रहा है। तो रेक्टम एक ट्यूबुलर संरचना है और इलियम जहाँ रेक्टम में ओपन हो रहा है वहाँ यहाँ दोनों साइड में एक जोड़ी कोन शेप के छोटे रेक्टल सीका पाए जाते हैं। ठीक है, इस तरह के रेक्टल सीका किसमें नहीं होते हैं? खरगोश में जो है नहीं होते हैं। अब हम लेते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में, इसमें और क्या अंतर है। खरगोश के अंदर लार्ज इंटेस्टाइन के दो पार्ट हैं, colon and rectum. Colon and rectum. Colon की लंबाई लगभग 45 सेंटीमीटर होती है और रेक्टम देखो बहुत लंबा पार्ट होता है, 75 सेंटीमीटर लंबा होता है। और क्या अंतर है रेक्टम में? इसका रेक्टम आप देखो बीडेड अपीयरेंस, ये मोती की लड़ी के जैसी संरचना बनी होती है की शेप है। और कोलोन के अंदर दो नाम आएंगे, हॉस्ट्रा एंड टीनिया। हॉस्ट्रा जो है ये इसमें उत्फुलन और संकीर्णन है, यानी सैक लाइक स्ट्रक्चर्स है। और हॉस्ट्रा वो पार्ट है जहाँ पर पानी, अब यहाँ पर अपशिष्ट पदार्थ ही है जो विष्ठा बनकर बाहर निकलेगा, तो पानी का एब्जॉर्प्शन होता है यहाँ पर। और टीनिया शब्द दिया गया है, टीनिया मतलब होता है फीता, तो टीनिया मतलब ये वो पार्ट है कोलोन का जहाँ पर तीन लॉन्गिट्यूडनल बैंड्स हैं स्मूथ मसल्स की। तो यहाँ पर भी कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होकर जो विष्ठा है वो आराम से बाहर की तरफ आएगी। फिर रेक्टम वाला भाग खुद अपने आप में 75 सेंटीमीटर लंबा है और मोती के लड़ियों के जैसी संरचना है। ठीक है, और इनके अंदर रेक्टल सीका नहीं है। क्या नहीं है? रेक्टल सीका नहीं है। लेकिन यहाँ आप देखो इसके अंदर जो स्पेशल जो पार्ट है इसका सीका अपने आप में ये गुलाबी कलर का ये सीका वाला पार्ट ये अपने आप में बहुत ज़्यादा डेवलप्ड है, क्योंकि यह शाकाहारी है। खरगोश शाकाहारी है, शाकाहारी है यानी कि प्लांट सेल्स होंगे और प्लांट सेल्स में सेल्यूलोज पाई जाती है, लेकिन मैमेल्स के अंदर सेल्यूलोज को पचाने वाले एंजाइम नहीं बनते हैं। तो ये वो पार्ट है सीका जिसके अंदर सेल्यूलोज को पचाने वाले बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ रहते हैं, यानी यह सहजीवी बैक्टीरिया और प्रोटोजोआ हैं जो सीका वाले भाग में और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स वाले भाग में रहते हैं, जो सेल्यूलोज का पाचन करते हैं। तो यह है सीका जो लगभग 50 सेंटीमीटर है। सीका की अपीयरेंस कैसी है? जैसे रस्सी में बल होता है, है ना, तो बाहर से कॉइल्ड कंस्ट्रिक्शंस, कुंडलाकार संकीर्णन भाग, और इसका अंतिम भाग जो है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, वर्म के जैसी संरचना है, कृमि के जैसी, तो ये वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स ये भी 15 सेंटीमीटर लंबा होता है। और ये वो भाग है जहां पर सेल्यूलोज का क्या होता है, पाचन होता है।
इसके अलावा यहाँ आप एक और नाम देखो जो किसमें नहीं था पक्षी में, वो है सेक्युलस रोटुंडस। सेक्युलस रोटुंडस यानी ये जो इलियम है इसका अंतस्थ भाग एक छोटे गोलाकार गांठ के जैसी संरचना बना रहा है, तो ये क्या कहलाता है? सेक्युलस रोटुंडस कहलाता है। ठीक है, तो ये अंतर भी हम इसके अंदर लिखेंगे। यहाँ ये सारे अंतर यहाँ मेंशन किए हैं मैंने। इंटेस्टाइन के अंदर स्मॉल इंटेस्टाइन में दो पार्ट हैं, जबकि खरगोश के अंदर तीन पार्ट हैं, ड्यूडेनम, जेजुनम, इलियम, जिसमें जेजुनम और इलियम लगभग दो मीटर लंबे हैं। लार्ज इंटेस्टाइन में कबूतर के अंदर केवल रेक्टम वाला पार्ट है और जंक्शन, इलियम और रेक्टम के जंक्शन पर रेक्टल सीका प्रेजेंट है, जबकि खरगोश के लार्ज इंटेस्टाइन जो है उसमें दो पार्ट हैं, कोलोन और रेक्टम, और कोलोन वाले भाग में हॉस्ट्रा और टीनिया के बारे में हमें बताना है। यहाँ हॉस्ट्रा और टीनिया के बारे में मैंने बताया हुआ है। और यहाँ पर इलियम जो है इसका अंतस्थ भाग में सेक्युलस रोटुंडस है और ये ओपन होता है सीकम में। सीकम का अंतस्थ भाग क्या है? वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, यानी ये चीज़ें खरगोश में पाई जाती हैं जबकि कबूतर में नहीं पाई जाती हैं। यहाँ मैंने हॉस्ट्रा और टीनिया का वर्क भी या इसकी संरचना भी मेंशन करी है। हॉस्ट्रा स्मॉल पाउचेस होते हैं जो सैक फॉर्मेशन कर, के कारण बने हैं और इसका काम है पानी को एब्जॉर्ब करना। और टीनिया नाम बना है किससे? क्योंकि इसमें तीन बैंड्स हैं लॉन्गिट्यूडनल स्मूथ मसल्स की, जिसके कारण ये वाला पार्ट कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स आराम से हो सकता है। तो ये नाम हमें इसके डिफरेंस में मेंशन करने हैं। अब हम लेते हैं यहाँ पर रेक्टम। कबूतर के अंदर जो रेक्टम होता है साइज में तो छोटा है और ये ओपन होता है किसमें? क्लोइका में, यानी क्लोइका के द्वार, क्लोइका में ओपन होता है। जबकि oryctolagus के अंदर रेक्टम खुद अपने आप में 75 सेंटीमीटर लंबा है, बीडेड अपीयरेंस दे रहा है और ये एनस के द्वारा बाहर खुलता है और रेक्टल ग्लैंड या रेक्टल सीका नहीं पाई जाती है। एक और टर्म आती है कबूतर के अंदर बुरसा फेब्रिसिल। बुरसा फेब्रिसिल जो किसमें पाई जाती है? कबूतरों में पाई जाती है और कबूतर में भी कौन से में? जब तक उनमें सेक्सुअल मैच्योरेशन नहीं आता है तब तक ये संरचना पाई जाती है बुरसा फैब्रिसी क्लोइका के एक साइड में। और इसको आ, इसको जो है क्या कहते हैं, यहाँ मैंने मेंशन किया है not present in adult, यानी सेक्सुअली मैच्योर पक्षियों में नहीं होता है ये। और इसको क्लोइकल थाइमस कहते हैं। थाइमस का क्या काम होता है? लिम्फोसाइट्स बनाना, और लिम्फोसाइट्स यानी इम्यून सिस्टम यानी इम्यूनिटी देना, ठीक है। तो ये बुरसा फैब्रिसिल जो संरचना है ये किसमें पाई जाती है? कबूतर में क्लोइका के एक साइड में यहाँ पर ये संरचना पाई जाती है, जबकि ऐसी कोई संरचना खरगोश में नहीं पाई जाती है, ठीक है। यहाँ इसको मेंशन किया है मैंने, बुरसा फैब्रिसिल प्रेजेंट अवयस्क पक्षी में पाई जाती है, वयस्क होने के बाद में नहीं होती है, ये डिसअपियर हो जाती है। थाइमस ग्लैंड की तरह कार्य करती है और लिम्फोसाइट बनाती है। इसका मतलब यह है जो अवयस्क पक्षी हैं उसके अंदर इम्यूनिटी सिस्टम बनाने का काम करती है। अब हम लेते हैं आगे म्यूकस और सलाइवरी ग्लैंड। म्यूकस ग्लैंड तो आहार नाल के पूरे अंदर हर पार्ट में हम कहते हैं म्यूकस ग्लैंड पाई जाती है, क्योंकि भोजन को आगे सरकने के लिए एलिमेंट्री कैनाल का नम बने रहना जरूरी है। सलाइवरी ग्लैंड का जहाँ तक सवाल है, सलाइवरी ग्लैंड जो है यह पक्षियों के अंदर नहीं पाई जाती है, जबकि मैमेल्स के अंदर सलाइवरी ग्लैंड पाई जाती है और खरगोश के अंदर चार प्रकार की सलाइवरी ग्लैंड पाई जाती हैं। कौन-कौन सी हैं? Parotid, infraorbital, submaxillary and sublingual, यानी उपकर्ण जहां बाहर के कान ओपन हो रहे हैं आधार वाले भाग पर, अधोनेत्र यानी आंख के नीचे की साइड में, सब मैक्सिलरी जबड़े के नीचे की साइड में, सबलिंगुअल जीभ के नीचे की साइड में। तो इनके नाम इनके पोजीशन के आधार पर है। उपकर्ण, अधोनेत्र, अधोजंबिका, अधोजिह्वा, parotid, infraorbital, submaxillary and sublingual. ठीक है, अब हम लेते हैं आगे गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है आ, किसके अंदर होती है? स्टमक में। स्टमक में अब हमें पता है कि कबूतर के अंदर स्टमक के जो दो पार्ट हैं वो है प्रोवेंट्रिकुलस एंड गिजार्ड। तो यहाँ गैस्ट्रिक ग्लैंड प्रेजेंट होती है प्रोवेंट्रिकुलस भाग में और ये सिक्रीट कर रही है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और पेप्टिक एंजाइम। जबकि कबूतर, जबकि खरगोश के अंदर जो स्टमक के तीन पार्ट हैं, कार्डियक, फंडिक एंड पाइलोरिक, उनमें से कार्डियक वाला जो पार्ट है इसमें पाई जाती है गैस्ट्रिक ग्लैंड जो सिक्रीट करती है hydrochloric acid, pepsinogen and rennin. ठीक है, तो प्रोटीन का आंशिक पाचन होता है स्टमक के फर्स्ट पार्ट में। अब हम लेते हैं पेनक्रियाज में क्या अंतर है। पेनक्रियाज जो है ये पिंक कलर की होती है, इरेगुलर होती हैं और यह दोनों में पाई जाती हैं और यह टू आर्म्स ऑफ ड्यूडिनम यानी ड्यूडिनम जो यू शेप का होता है उसके बीच में यहाँ पर है। तो क्योंकि यह लाइन कॉमन है दोनों में इसीलिए इसको मैंने पूरा किया है। पिंक कलर की इरेगुलर ग्रंथि है जो ड्यूडिनम की दोनों भुजाओं के मध्य में पाई जाती है। अब अंतर को यहाँ अलग से बताया है। पक्षी के अंदर इससे तीन पैनक्रिएटिक डक्ट निकलती हैं जो ड्यूडिनम की दूरस्थ भुजा में खुलती हैं, जबकि खरगोश के अंदर इससे एक ही नलिका निकलती है जो ड्यूडिनम में खुलती है। हम इसको डायग्राम से और क्लियर कर लेते हैं। यहाँ आप देखो, ये खरगोश के अंदर पेनक्रिया है, यूट्यूब की जो ड्यूडिनम है इसके बीच में है, इरेगुलर शेप की है, ऑलमोस्ट रेड या पिंक कलर की है। इससे केवल एक डक्ट निकलती है जो ड्यूडिनम के दूरस्थ भुजा में खुल रही है।
और यहाँ हम लेते हैं ये कबूतर। कबूतर के अंदर ये ड्यूडिनम है। ड्यूडिनम के बीच में क्या है? यू शेप की जो ड्यूडिनम है उसके बीच में क्या है? पैनक्रिया। और पैनक्रिया से तीन पैनक्रिएटिक डक्ट निकलती हैं जो ड्यूडिनम की दूरस्थ भुजा में खुलती हैं। ठीक है, तो ये अंतर हो गया किसका? ड्यूडिनम का। आ, ये अंतर हो गया किसका? पेनक्रियाज का। ठीक है, तो ये चीज़ तो कॉमन है। और यहाँ डिफरेंस है कि पक्षी के अंदर तीन पैनक्रिएटिक डक्ट निकल करके ड्यूडिनम की दूरस्थ भुजा में खुल रही हैं, जबकि खरगोश के अंदर एक ही नलिका निकलती है जो ड्यूडिनम की दूरस्थ भुजा में खुलती है। अब हम लेते हैं अंतर लीवर में क्या अंतर है। यह लाइन कॉमन है, दोनों में ही डाइजेस्ट डाइजेस्टिव ग्लैंड, लीवर अपने आप में सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, डार्क रेड कलर की होती है और एब्डोमेन जहाँ शुरू होता है वहीं पर ही ये पाई जाती है। पक्षी के अंदर ये बाई लोब्ड होती है और राइट लोब बड़ा होता है, जबकि खरगोश के अंदर ये पांच लोब पाए जाते हैं। तो सबसे मेन अंतर क्या हो गया लोब्स का? पक्षी के अंदर बाई लोब्ड होती है और खरगोश के अंदर पांच लोब होते हैं। दूसरा अंतर देखो, हम यहाँ digestive system ले रहे हैं तो digestive system से संबंधित आता है बाइल जूस। तो बाइल जूस जो है ये किसके अंदर बन रहा है? लीवर में बन रहा है और गॉल ब्लेडर में स्टोर हो रहा है। लेकिन पक्षी के अंदर गॉल ब्लेडर नहीं पाया जाता है। खरगोश के अंदर गॉल ब्लेडर पाया जाता है, एक थैले जैसी संरचना होती है जिसमें बाइल स्टोर होता है। ठीक है, और यह कहाँ होता है? राइट लोब में, जो लीवर की जो राइट लोब है इसमें होता है गॉल ब्लेडर। जबकि यहाँ आप देखो, यहाँ पर ये आ, कबूतर के अंदर ये लीवर है, इस लीवर में गॉल ब्लेडर नहीं है, सीधा दो बाइल डक्ट, सीधा दो बाइल डक्ट ड्यूडिनम की एक एक भुजा में ओपन हो रहा है, एक अग्रभुजा में और एक पश्च भुजा में। और यहाँ पर जो लीवर है ये पांच लोब का है ऊपर, और यहाँ पर जो है राइट लोब, राइट लोब जो है उसमें गॉल ब्लेडर होगा और गॉल ब्लेडर से एक बाइल डक्ट आती है जो किसमें ओपन होती है? ड्यूडिनम के आगे वाले पार्ट में, अग्रभाग में ओपन होती है। तो ये हो गया डिफरेंस किसका? लीवर का। यहाँ मैंने जो डिफरेंस है उसको हाईलाइट किया है अंडरलाइन करके। बाई लोब्ड, पांच लोब, गॉल ब्लेडर नहीं पाया जाता है, गॉल ब्लेडर पाया जाता है, राइट लोब में पाया जाता है। और यकृत से दो बाइल डक्ट निकलती हैं जो ड्यूडिनम की दूरस्थ भुजा में, दोनों अलग अलग भुजा में खुल रही हैं ये। और यहाँ खरगोश के अंदर केवल एक बाइल डक्ट निकलती है जो ड्यूडिनम की केवल अग्रस्थ भुजा में खुलती है। तो ये हो गया पूरा डिफरेंस किसके बीच में? कबूतर और खरगोश, कबूतर और खरगोश के digestive system का comparative analysis. That's all about the topic. Thank you.